प्रियाग राज के एक दिव्यांग क्रिकेटर ने जिन्होंने एक रेल हादसे में अपने दोनों पैर गवाने के बाद भी इंडियन टीम के लिए क्रिकेट खेला और देश का मान बढ़ाया मिलिये ललित से जिस मुल्क में क्रिकेट एक खेल नहीं बलकि धर्म हो और किरकेटर किसी भगवान की तरह पूजे जाते हो उस देश में हर नौजवान का सपना होता है बड़े मैदान में गेंद और बल्ले की जंग के दौरान विरोधियों के होश फाक्ता करने की कुछ ऐसे ही खुआप देखा करता था ये नौजवान नाम ललित जन्मिस्थान रानी मंडी प्रियागराज ललित बश्पन से ही गेंद और बल्ले के दम पर बुलंदियों पर पहुँचने के सपने देखा करती थी और साल 2000 में उनके ही शेहर से निकले क्रिकेटर मुहमत कैफ ने जब इंडियन क्रिकेट टीम की कैप पहनी तो जैसे इन सपनों को पंक लग गए हो ललित अब छोटे बड़े हर टूनमेंट में हिस्सा लेते थे और जम कर परफॉर्म करते थे इस उम्मीद के साथ की मुहमत कैफ की तरहे उनके सिर पर भी इंडियन कैप होगी और जिस्म पर होगी ब्लू जर्सी जिसके आगे लिखा होगा इंडिया इन खुआबों को हकीकत में बदलने का समय आता उससे पहले एक बड़ा हादसा ललित का इंतजार कर रहा था साल 2012 में ललित एक ट्रेन हादसे का शिकार हो गए और अपने दोनों पैरों के साथ खुआबों के सच होने की उम्मीद भी गवा वैठे मुझे क्रिकेट खेलने का सुरू से ही शौक था बच्पन से ही मैं क्रिकेट खेलता था गली महलों में काफी नाम कमाया लेकिन जिन्दगी में एक ट्रेन दुरगशना होने के कारण मैंने अपने दोनों पैर गवा दिये हतास नहीं हुआ, मेहनत करता रहा बिन पैर सपनों का बोज अब कैसे उठेगा ये खयाल ललित को परिशान कर ही रहा था कि परिवार की जिम्मेदारियों के बोज ने ललित के सपनों को कुचल दिया ललित रोजी-रोटी के जुगार में लग गए बैवाहिक जीवन होने के कारण भी क्या नामे मैंने क्रिकेट को छोड़ा नहीं लेकिन जरूरते पूरी करने के लिए नौकरियां भी नहीं मिल लही थी फिर मैंने अपने इसी शौक को प्रोफेशन के तौर पे अपनाया और मेहनत किया खुआप कहा मरते हैं वो वक्त बेवक्त हमेशा परिशान करते हैं सपने साकार करने की ललक उठती है गिरती है लेकिन दम नहीं तोड़ती ये सब ललित के साथ भी हो रहा था और फिर एक रोज ललित ने विल्चेयर क्रिकेट के बारे में सुना ललित के सपने फिर जिंदा होने की कोशिस करने लगे ललित ने इने पूरा करने के लिए DCCBI यानि दिव्यांग क्रिकेट बोर्ड ऑफ इंडिया से गोहार लगाई और फिर वो वक्त ललित की जिंदगी में लोटा जब उन्होंने साल 2017 में इंडियन क्रिकेट टीम की जर्सी पहनी और यूटूब के माध्यम से मैंने इस क्रिकेट को सर्च किया जो की एक वील्चेयर क्रिकेट है काफी टफ क्रिकेट है इसकी एक संस्था है दिव्यांग कंट्रोल बोर्ड ऑफ इंडिया उसके फांडर मिस्टर हारुन रसीत जी हैं उनको मैंने संपर किया और उन्होंन ने मुझे क्रिकेट में एक मौका दिया मुझे अपने जोहर का झौज माने का तो उन्होंने मुझे दिसम्बर 2017 में नेपाल टूनामेंट के लिए भारती क्रिकेट टीम में मौका दिया और वहीं से मेरा इस वील्चेर क्रिकेट का सफर सुरू हुआ लेलित इंटरनेशनल क्रिकेट के लिए पहली बार 2017 में चुने गई उन्हें नेपाल भारत और बांगलादेश के बीच खेला गया त्रकोडिये टूनामेंट में दिव्यांगो की टीम में शामिल किया गया था जहां उन्होंने शांदार प्रदर्शन किया और फिर उनका क्रिकेट कैरिया चल निकला इसके बाद ललित ने 2018 में गोरे गाउं इस्टेडिया मुंबई बाइलेटरल सीरीज भारत और बांगलादेश के साथ साथ और कई नेशनल और इंटरनेशनल क्रिकेट टूनामेंट में अपना जोहर दिखाया उनके नेशनल और इंटरनेशनल क्रिकेट पर्फॉर्मेंस को देखते हुए जून 2019 में ललित को उत्तर प्रदेश क्रिकेट टीम का कप्तान बनाया गया इनका सफना था कि हम मैच कहलें इसकारण सिए गए और इनका सेलेक्सान हो गया मैच में और इनका सफेले भी और जीते भी ललित ने सावित कर दिया कि जहां चाहा होती है वहां रहा निकल ही आती है पंखो से कुछ नहीं होता होसलों से उड़ान होती है होसले यही तो थे उसके पाद जब वो विना पैरों के था और अब वो टीम इंडिया की शान है विएरो रिपोर्ट जनतंत्र टीवी झाल